साथियों नमस्कार, मैं चैतन्य कुमार jharkhand में फिर से स्वागत करता हूं। आज हम लोग ये सेशन में देखेंगे एक प्रैक्टिस सेट जो JSSC CGL और MUNICIPAL और सिक्स टू एट क्लास का जो क्लास टीचर का जो सहायक शिक्षक वैकेंसी निकली गई थी, उससे संबंधित जो सेकेंड पेपर है, यानी जो khortha पेपर है सेकेंड पेपर, उसमें हम लोग को सौ क्वेश्चंस khortha पेपर से पूछा जाएगा, हंड्रेड क्वेश्चंस। उसके तहत जो भी सिलेबस में पढ़ना है वो पूरे कंप्लीट यहाँ पे सौ क्वेश्चन आप लोग को देखे दिखेगा, ठीक है। सौ क्वेश्चन जो सो आप लोग को यहाँ पे प्रैक्टिस किया जा रहा है, जिसके तहत लोक साहित्य, लोकगीत, शिष्ट गीत, ठीक है, लोक और कविता, शिष्ट कविता, सारे जो सो यहाँ पे संकलन है। और जो कवि परिचय उससे भी संबंधित है और सब्जेक्ट से हट करके जो भी कुछ तथ्य हैं, जो भी क्वेश्चन से संबंधित जो भी तथ्य मिल पाएंगे, कोशिश करेंगे हम वैसी क्वेश्चन में कवर करने की कोशिश करेंगे। यानी हर एक क्वेश्चन में कुछ ना कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट आपको जानकारी मिल पाएगा इस सेशन में। और हम कोशिश करेंगे कि ये सेशन जब हम स्टार्ट किए हुए हैं तो पंद्रह से बीस सेट हम इस चैनल पे लाएंगे। तो जो लोग नए होंगे ये चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और दोस्तों के साथ शेयर करेंगे। ग्रुप में बड़ी तादाद में लोग यहाँ पे जुड़ेंगे और उससे अपने आप को अपने जाग पाएंगे कि इस क्वेश्चन से कितने लोग अच्छा कर पाएँ, कितने बेहतर कर पाएँ। तो आप हंड्रेड नंबर क्वेश्चन तक टिके रहेंगे, बने रहेंगे, उम्मीद करते हैं ऐसा। और जो लोग नए होंगे सब्सक्राइब कर लेंगे और सेशन को लाइक करते हुए आगे बढ़ते चलेंगे। अब प्रैक्टिस की भाव से इस क्वेश्चन को देखेंगे और हर एक क्वेश्चन पे हम कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट को शेयर करेंगे, ये चीज़ भी आप ध्यान में रखेंगे, ठीक है। तो हम लोग बिना समय गंवाते स्टार्ट करेंगे इस सेशन को। जैसे कि पहला नंबर सेट का, पहला सेट हम लोग आज स्टार्ट कर रहे हैं और ये CGL MUNICIPAL और six to eight class teacher कहा जाए तो जो भी ग्रेजुएशन लेवल की जो भी वैकेंसी आएगी इसके लिए महत्वपूर्ण हो जाता है ये, ठीक है। जो भी ग्रेजुएशन लेवल की वैकेंसी है, दरोगा की वैकेंसी, CGL की वैकेंसी या सिक्स टू एट क्लास की वैकेंसी, सारे के लिए ये महत्वपूर्ण बन जाता है। हम लोग बात करते हैं पहला नंबर क्वेश्चन से। पहला नंबर क्वेश्चन, पहला नंबर क्वेश्चन को हम लोग देखेंगे। पहला नंबर क्वेश्चन बोल रहा है खोरठा, सॉरी खोरठा भाषा कौन जिला ना बोलल जाए है, कौन जिला मातृभाषा ना है, ठीक है, सही उत्तर छाटा। यानी खोरठा भाषा कौन से जिला में नहीं बोला जाता है, जो नीचे दिए गए हैं ऑप्शंस उसमें से कौन से जिला में खोरठा भाषा नहीं बोला जा रहा है, उसका सही उत्तर आपको लगाना है। तो सही आंसर क्या हो जाएगा, इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, रांची। रांची जिला के अंतर्गत जो है सो खोरठा भाषा नहीं बोला जाता है, कुछ अंश पाया जाता है। जैसे कि हम बताएं कि खोरठा भाषा जो है सो सोलह डिस्ट्रिक्ट में बोला जाता है, ठीक है, सोलह क्षेत्र, सोलह डिस्ट्रिक्ट में बोला जाता है, जो कि उत्तरी छोटा नागपुर का पूरा सातों जिला में, उत्तरी छोटा नागपुर का सातों जिला प्लस पलामू प्रमंडल का जो तीन जिला है ये सात और तीन दस हो गया, और संथाल परगना का जो छः जिले हैं इसके तहत यानी ये सात तीन दस और ये छः सोलह, यानी टोटल सोलह जिले में जो है सो खोरठा भाषा बोला जाता है। गुमला और रांची वाले हिस्से में कुछ अंश तक खोरठा का मिलता है, पर इसे जो है सो ऑफिशियली नहीं माना गया है कि रांची में भी खोरठा बोला जाता है। चलिए, तो पहला नंबर ऑप्शन हो गया डी नंबर, पहला नंबर क्वेश्चन का। सेकंड नंबर क्वेश्चन चलेंगे, खोरठा भाषा कौन जनजातीय समुदाय के और सादान के मांझे जोरनार भाषा के काम करो है। ठीक है, खोरठा भाषा जो सो कौन सा जनजातीय समुदाय और सादान के बीच में जोड़नार करने का काम करता है। जैसे कि पता है कि खोरठा भाषा जो सो आर्य भाषा परिवार, सादानी भाषा परिवार, ये सब सारी चीज़ों से मानी जाती है। सादान सादानी और गैर जनजातीय समुदाय से भी मान, मानी जाती है। तो ये जो भाषा जो संपर्क में आती है वो किससे? संथाल से। ठीक है, संथाल से जोड़ना करती है। अब यदि हम पूछें कि संथाल भाषा का जो लिपि है वो क्या है, तो ओलचिकी लिपि है। उरांव की बात करें जो कुड़ुक भाषा है इसकी लिपि क्या है, तो तोलोंग सिकी है, तोलोंग सिकी। कुरमाली की यदि बात करें तो कुरमाली की जो लिपि है वो कुरमाली चिस्त है, कुरमाली चिस्त है। चलिए अगला नंबर, तीसरा नंबर क्वेश्चन देखेंगे। खोरठा इकतीस हजार वर्ग मील क्षेत्र पसरल है, ये कहकर कहना हक है। कौन से ऐसे लेखक कहे हैं कि खोरठा जो सो इकतीस वर्ग किलोमीटर में, वर्ग मील में जो है सो फैला हुआ है, ये कहा गया है शिवदयाल सिंह शिवदीप। ठीक है, इनके द्वारा कहा गया है। ये कहते हैं कि खोरठा जो सो इकतीस हजार वर्ग मील तक जो सो फैला हुआ है और उसमें जो सो बोलने वाले कितने लोग हैं, तो वन पॉइंट टू फाइव करोड़। ठीक है, इतने लोग जो है सो खोरठावासी है, खोरठा बोलने वाले लोग हैं। चौथा नंबर क्वेश्चन देखेंगे, खोरठा भाषा कौन लिपि में लिखल जाए। ठीक है, खोरठा भाषा जो है कौन सा लिपि में लिखा जाता है, ये सही आंसर आपको लगाना है चौथा नंबर का। तो ये देवनागरी लिपि में, कुछ लोग खरोठी मान रहे होंगे। ठीक है, तो खरोठी क्या है, एक के झा के मत के अनुसार खरोठी बोला गया। कहा गया है कि खोरठा का उद्गम जो है सिंधु घाटी सभ्यता जो एक आवहट से संबंधित माना गया है। ठीक है, और वो खरोष्टी, खरोष्टी से भी फिर खरोठी बना है, खरोठी से फिर खोरठा बना है, खोरठा से फिर खोरठा बना है। ठीक है, तो वो खरोष्टी लिपि उनके द्वारा माना गया, लेकिन जो इनके द्वारा है ये जो माना गया देवनागरी लिपि जो माना गया वो डॉक्टर नागेश्वर महतो के द्वारा माना गया कि देवनागरी लिपि में लिखी जाती है खोरठा। पांचवा नंबर क्वेश्चन देखेंगे, खोरठा शब्द, सॉरी पांचवा नंबर क्वेश्चन है, खोरठा शब्द उकटान के सही माने बताओ। खोरठा शब्द में उकटान, उकटान जो है इसका अर्थ क्या होता है? उकटान का मतलब होता है, पांचवा नंबर का सही ऑप्शन लगाइएगा तो हो जाएगा लेखन। उकटान मतलब कौन सा बुक में उकटान है, है ना, छपा गया है, लिखा गया है। ठीक है, तो लेखन हो जाएगा। सिक्स नंबर क्वेश्चन देखेंगे, ब्राह्मण के सीधा निकाल दा। सीधा मतलब क्या होता है? ई वाक्य सीधा शब्द सही माने छाटा। सीधा जैसे देखते होंगे गांव घर में जब ब्राह्मण लोग आते हैं, भिखारी लोग आते हैं, तो क्या बोलते हैं, सीधा दा, है ना, भिक्षा दीक्षा जो होता है, तो उसमें क्या देते हैं हम लोग, कच्चे भोजन सामग्री देते हैं। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। एक सेकंड दोस्तों, चलिए आगे क्वेश्चन देखते हैं। दोस्तों यदि आपको ये सेशन पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ लाइक करेंगे और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएंगे कि आपका कितने क्वेश्चन सही हो पाया है। चलिए सातवां नंबर क्वेश्चन को देखेंगे। खोरठा, खोरठा शब्द ढांगा ओसार के सही माने छाटो। ठीक है, ढांगा ओसार का मतलब क्या होता है? खोरठा शब्द में ढांगा ओसार का मतलब सही अर्थ उसका बताना है। तो क्या होता है? लंबा और चौड़ा, लंबा चौड़ा, ठीक है, सही अर्थ होता है। आठवां नंबर क्वेश्चन, हेठे देल कौन शब्द है मध्य स्वरागमन भेल है? ठीक है, हेठे देल कौन सा जो शब्द है वो मध्य स्वरागमन यानी उच्चारण जो है सो मध्य स्वरागमन से होला है। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी चाइल्ड। ठीक है, चाइल्ड। आगे चलते हैं नौ नंबर क्वेश्चन, जे अखर, जे अखर के सॉरी जे अखर के उसरान दांत और होठ के मेल से वो है तकरा छाटा। ठीक है, मतलब जे अखर, आखर मतलब क्या होता है? अक्षर, जोन अक्षर से, जो अक्षर का उखरान यानी उच्चारण दांत और ओठ से होता है वो अक्षर को छांटने के लिए बोला गया है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? सही आंसर बताएंगे आप, ऑप्शन नंबर बी वाह, वाह जो है दांत और ओठ से उच्चारण होता है, दंतोष्ठ। आगे बोलेंगे दसवां नंबर क्वेश्चन देखेंगे, अंतस्थ या के उष्टान उखरान खोरठे शब्द शुरू की रकम हुआ है, यानी अंतस्थ या जो है खोरठा में इसका उच्चारण किस तरह होता है? तो दो तरह का होता है। हम लोग जानते हैं अंतस्थ या को जब शुरुआत के लेटर में लिखना हो, वर्ड में लिखना हो तो जा लिखते हैं, अंतिम में लिखना हो तो ई और या लिखते हैं, ई या। तो जा और या जो दोनों होगा, जा रकम और ई या रकम, यानी ए और बी दोनों हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। उम्मीद है आपको समझ पा रहे होंगे। अब ये सेशन को यदि पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ दोस्तों लाइक करेंगे। इस तरह से हम हंड्रेड क्वेश्चन को कवर करेंगे जितने भी समय लग जाए। दूसरी बात कि दस से पंद्रह सेशन को हम इस तरह से ये सेशन को लाएंगे ताकि आने वाले जो भी अपकमिंग एग्जाम है ग्रेजुएशन के लिए ये लाभ होगा उसके लिए। ठीक है, कट्टी यानी जिसको थोड़ा बोलते हैं, कट्टी जो शब्द अर्थ होता है थोड़ा। कट्टी खोरठा शब्द है पर्यायवाची शब्द छाटा। कट्टी जो है उसका सब पर्यायवाची शब्द, पर्यायवाची शब्द क्या होता है कि जो एक शब्द के अनेकों अर्थ, अनेकों शब्द से जाना जाता हो। तो कट्टी मतलब क्या होता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा कट्टी मतलब रिची भी वो है, जरी भी हुआ है और तनी सुन भी हुआ है, यानी ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। ठीक, चलिए बारहवां नंबर क्वेश्चन, खोरठा कुंधा, ठीक है, शब्द सही मान, माने छाटा। खोरठा कुंधा, कुंधा मतलब ढेरा, ठीक है, तो ढेर, भीड़ और जमा हवेक, ठीक है, तो कुधा नहीं बोलता है लोग, कुदा लगा दिला है, ठीक है, तो कुदा मतलब ढेर, ढेर मन, ढेर कुदा लगा गेल है, ढेर माने भीड़ है, ठीक है, मतलब भीड़ है, कुधा है, और जमा है, बहुते लोग जमा है, मतलब कुंधा लग गए हथिन, तो ये सब है, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। आगे तेरह नंबर क्वेश्चन, बेटी घर जाए लागल है, बेटी घर जाए लागल है कि सुधे जैभी, ई वाक्य सुधे शब्द एक सही मन माने बतावा। तो सुधे का मतलब क्या होता है, सही वक्त सही वर्ड जो है इसका हिंदी में बताना है कि सुधे का मतलब क्या होता है। तो सुधे का मतलब होता है खाली हाथ जाना, ठीक है, खाली हाथ, यानी बेटी जो है सो जब जा रही है तो सुधे, सुधे जैभी मतलब खाली हाथ जैभी, ऐसे करके बताया गया है। चौदह नंबर क्वेश्चन, जे आदमी जे आदमी झगड़ा करे के बहाना ढूंढते रहो है ओकरा की कहल जाए। ठीक है, जो आदमी लड़ाई करने का एक ओसरा ढूंढते रहो है ओकरा की कहल जाए। तो चौदह नंबर सही टिक लगाएंगे आप, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, झगरसिया, झगरसिया, ठीक है, ऑप्शन नंबर ये हो जाएगा। पंद्रह नंबर, हेठे दिल शब्दे केकर में दर उपसर्ग लागल है। दर उपसर्ग क्या होता है, जो शब्द, जो ऐसा कंप्लीट शब्द जिसमें पहले कोई वर्ड लग करके, पहले कोई उपसर्ग लग करके कंप्लीट करता हो और इससे भी एक कोई शब्द बन जाता हो तो वो उपसर्ग होता है। प्रत्यय क्या होता है, बाद में जुड़ता है, ठीक है। तो दर जो सो उपसर्ग किसमें लागल है, तो देखिए दर जो सो पाकल तो एक शब्द है और उससे पहले एक उपसर्ग लग गया दर, तो दर पाकल, ठीक है, इसे शब्द बन गया, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। सोलहवां नंबर क्वेश्चन आएंगे, जे प्रत्यय में, जे प्रत्यय में सॉरी जे प्रत्यय से काम करवैया के बोध हवै के छाटा, ठीक है, काम करवैया के प्रत्यय मतलब क्या होता है, जो बाद में जुड़ता हो, ठीक है। तो करवैया, तो वैया तो है ही एक, और एक निहार मतलब कम निहार, तो ये और बी दोनों हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। चलिए सत्रह नंबर क्वेश्चन, शिक्षा अयलै सॉरी रिक्शा अयलै, रिक्शा अयलै ई वाक्य रिक्शा, रिक्शा शब्द कौन कारक प्रत्यय लागल है, है ना। रिक्शा अयलै ई वाक्य रिक्शा शब्द कौन कारक लागल है, ये कारक का नाम बताना है। तो ऑप्शन नंबर आप यहाँ पे देख लेंगे क्या है, संबंध कारक, अपादान कारक या करण कारक या अधिकरण कारक। तो सही आंसर ऑप्शन इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, करण कारक, ठीक है। आप कारक को ग्रामर सेक्शन से देख लेंगे। देखिए छोड़ा घर, छोड़ा घर घर पीछर आवे हले, ठीक है, जो सो छोड़ा घर घर पीछे आवे हले, इसका ई वाक्य जो घर घर पीछे की है, घर घर पीछे के है, तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ये क्रिया विशेषण, यानी आवे, आना एक क्रिया है, काम है, ठीक है। तो घर घर पीछे मतलब क्या होगा, ये क्रिया विशेषण, यानी विशेष का विशेषता उस, उसकी विशेषता बताया जा रहा हो। चलिए उन्नीस नंबर क्वेश्चन देखेंगे, वो घरवा चैतू के हक है, वो घरवा जो है चैतू के हक है, ये वाक्य ऊ की हक है, वो जो है सो क्या है, तो हम लोग जानते हैं कि जब संज्ञा के बदले जो वर्ड आता है उसी को सर्वनाम कहते हैं। तो क्या होगा, ऑप्शन नंबर सही हो जाएगा, सर्वनाम विशेषण है, सर्वनाम वो जो है सो यहाँ पे आया है, सर्वनाम है एक। चलिए बीस नंबर क्वेश्चन, जे संज्ञा के जातिवाचक, व्यक्तिवाचक, भाववाचक तीन गो भेद मानल जाए तो तेज कैसन संज्ञा हक है, तेज कैसन संज्ञा हक है। तो इसका सही आंसर आपको लगाना है। तो तेज कौन सा है, तो ये जातिवाचक संज्ञा है, क्योंकि ये किसी खास चीज का पता नहीं चल पा नहीं चलता है, जातिवाचक संज्ञा। ऑप्शन नंबर, क्वेश्चन नंबर इक्कीस चलेंगे। दामोदर नदी jharkhand गंगा हक है। दामोदर नदी, दामोदर नदी जो है क्या है, jharkhand गंगा हक है। ई वाक्य गंगा कौन संज्ञा हक है। देखिए गंगा मतलब एक नदी का संकेत कहा गया है, लेकिन दामोदर, यदि यहाँ दामोदर पूछता तो व्यक्तिवाचक संज्ञा होता, लेकिन गंगा नदी jharkhand गंगा हक है, मतलब गंगा नदी jharkhand के नदी हक है, इस तरह से संज्ञा देने का काम किया है। तो ये क्या है, जाति यानी गंगा भर का बोध हो, यानी नदी भर का बोध हो, ये होगा जातिवाचक संज्ञा। चलिए बाईसवां नंबर क्वेश्चन, उ हिया पढ़ो है, उ हिया पढ़ो है, ये वाक्य हिया की हक है, हिया जो सो क्या है, तो इसका सही ना ऑप्शन लगाना है आपको। हिया क्या है, तो पढ़ना तो एक क्रिया हो गया, और हिया उसके पहले, क्रिया के पहले जो शब्द लगा होता है उसी को ही क्रिया विशेषण कहते हैं, जो विशेषता बताता है कि हिया वहाँ, ठीक है, ये चीजें। तेरह तेईसवां नंबर क्वेश्चन, खोरठा है, खोरठा कौन बहुवचन बोधक प्रत्यय चलो है, ठीक है, खोरठा कौन बहुवचन बोधक प्रत्यय चलो है, तो बहुवचन बनाने के लिए खोरठा में कौन कौन सा प्रत्यय जो है सो लगता है, ये आपसे पूछा गया। तो सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर आई, आइन लगा करके भी प्रत्यय, आइन प्रत्यय लगा करके भी उसका बहुवचन बनाया जाता है, वाइन प्रत्यय बना करके भी बहुवचन बनाया जाता है, और गुलहन या गुलिन करके भी बहुवचन बनाया जाता है। तो इसका सही ऑप्शन होगा डी नंबर, ऑप्शन डी, तेईस का डी, ठीक है। चौबीस का, छोड़ा पढ़तलै मकिन बापा पढ़लै ना, ठीक है, छोड़ा पढ़तलै मकिन जो सो बोपा पढ़ैले ना, ये वाक्य पढ़तलै कौन काल के क्रिया रूप है, ठीक है, कौन काल के क्रिया रूप है, इसका सही आंसर हो जाएगा छोड़ा पढ़तलै। जब भी ऐसा एक संभावना मतलब एक इच्छा जाहिर करने की बात कही जाता हो, कंडीशन लगा है करने की बात करता हो, तो वो हेतु हेतु मत भूतकाल होता है, ठीक है, हेतु हेतु काल होता है, क्योंकि यहाँ पे हेतु हेतु एक ही दिख रहा है तो हेतु हेतु मारेंगे। अब यहाँ पे भूत है या यदि इसमें दूसरा देता, हेतु हेतु भूतकाल और भविष्य काल में आता है, ठीक है, तो भविष्य काल का यहाँ दिया ही नहीं होते होते कहीं पे, तो एक ही चीज को है मारेंगे बी नंबर को। चलिए पच्चीस नंबर, हमीन खाही, ये वाक्य खाही कौन काले क्रिया क्रिया सम लागे, ठीक है, हमीन खाही ये कौन वाक्य क्रिया सम लागे, तो सही ऑप्शन हो जाएगा क्या हो जाएगा, हमीन खाही, ठीक है, तो ये हो जाएगा सही वाक्य ऑप्शन नंबर सॉरी सामान्य, सामान्य वर्तमान काल, सामान्य जहाँ पे ही हलय या हथीन इस तरह से करके जब वर्ड आ जाएगा तो वो क्या हो जाएगा, सामान्य वर्तमान काल के अंतर्गत आ जाएगा, ऑप्शन नंबर डी।
छब्बीस नंबर क्वेश्चन देखिए, राम बिहाने गेलै आर सांझे घूर गेलै, ई कैसन वाक्य है? राम बिहान गया और सांझे घूर एलै, बिहान मतलब सुबह सुबह गले और सांझे घूर एलै, ई कैसन वाक्य है? तो सही ऑप्शन छब्बीस नंबर का ऑप्शन देख लेते हैं क्या क्या दिया गया है। सरल वाक्य, मिश्रित वाक्य या संयुक्त संयोजी वाक्य या एकर में कोई नहीं है। तो सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? छब्बीस नंबर का सही लगाइए ऑप्शन नंबर सी, संयुक्त वाक्य बोला गया क्योंकि सुबह गया और सांझ को वापस आ गया, ठीक है, संयुक्त वाक्य। दोस्तों यदि ये सेशन आपको पसंद आ रहा हो ऐसे सेशन को तो प्लीज़ लाइक करेंगे, क्योंकि आप इसे दोगुने स्पीड से करके आप ये सेशन को कंप्लीट कर सकते हैं, ठीक है। चलिए सत्ताईस नंबर क्वेश्चन देखेंगे। कौन ऐसा आदमी रहा है जे सुभाष बोस के ना जानो है, ई कैसन वाक्य हके? ई जो सो कैसन वाक्य हके? कौन ऐसा आदमी रहो है जे सुभाष बोस के ना जानो है, मतलब यहाँ भी क्या हो गया, किसी से दूसरे से अटैच करने के काम किया है। ये वर्ड में भी अटैच करने का, जब भी जोड़ने का वाक्य किया गया हो तो कौन सा वाक्य हो जाता है? तो ऑप्शन नंबर सी, मिश्रित मेसर वाक्य, यानी किसी के साथ मेसर गया कि कौन ऐसा आदमी है क्या जो सुभाष चंद्र बोस के ना जानो है, तो कहीं ना कहीं उसके साथ अटैच करने की बात कही गई है, ठीक है, तो वो मिश्रित वाक्य हो जाएगा। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन देखेंगे, मटकटा के मंजूरी दे, ई वाक्य मटकटा कैसन समास लागे, ठीक है, मटकटा, पैन खोखा, ठीक है, पैन सोखा, ये सब सारा क्या हो गया, तो ये सब सारे जो होगा अट्ठाईस नंबर का सही ऑप्शन लगाइएगा, तत्पुरुष समास के अंतर्गत, तत्पुरुष द्वितीय यानी तत्पुरुष समास के अंतर्गत ये आ जाएगा, ठीक है। उनतीस नंबर क्वेश्चन में दिन दिन सवनाक सवांग थकते गले, ठीक है, दिन दिन सवनाक सवांग थकते गले, ये वाक्य दिन दिन की है कैसन समास है? तो जहाँ भी दिन दिन, प्रतिदिन, एकाक दिन, इस तरह से यदि बात आ जाए, जहाँ भी प्रत्ययवाची वर्ड जुड़ जाए तो वो अव्ययी भाव समास होता है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा सही आंसर, ठीक है। चलिए उनतीस नंबर हो गया। तीस नंबर क्वेश्चन दोस्तों, यदि लाइक समझ में आ रहा हो, ये सेशन अच्छे लग रहा हो तो प्लीज़ लाइक कर लेंगे, शेयर करेंगे। नुनी सतघरवा खेले लागल है, नुनी सतघरवा खेले लागल है, ये वाक्य सतघरवा कैस कौन समास है? सतघरवा जो है कौन समास है? तो सतघरवा देखिए यहाँ कहीं ना कहीं जो सो संख्यावाची दिख रहा है, सतघरवा यानी सात घर वाला जो खेल होता है, जो लोग बचपन में से खेलते हैं, पता नहीं सात घर वाला कैसे होता है, ठीक है, तो सतघरवा जो सो खेल होता है तो वो द्विगु समास है, संख्यावाची है। द्वंद्व समास, नए समास और कर्मधारय समास वगैरह आप ग्रामर सेक्शन से देखेंगे। इकतीस नंबर क्वेश्चन, पाँच दस समय दे, पाँच दस समय दे, ये वाक्य पाँच दस हक है, पाँच दस जो सो क्या है, यहाँ भी जो क्या है संख्यावाची बता रहे हैं, तो द्विगु द्विगु समास हो गया। द्वंद्व समास क्या होता है, जब बीच में हाइफन से जुड़ा होता है। अव्ययीभाव समास क्या होता है, जो प्रत्ययवाची होता है। कर्मधारय समास क्या होता है, जिसमें प्रथम वर्ड प्रधान होता है, दूसरा वर्ड गौण्य होता है, ठीक है। चलिए बत्तीस नंबर क्वेश्चन, आज काल्हि ओकरा खूब वाहवाही शाबाशी मिले रहल है, ई वाक्य वाहवाही और शाबाशी की हके, वाहवाही और शाबाशी की हके, ठीक है। बत्तीस नंबर का सही ऑप्शन लगाना है, सही टिक लगाना है आपको। शाबाशी क्या है, वाहवाही और शाबाशी, यानी कहीं ना कहीं ये सर्वनाम है, ठीक है।
चलिए ऑप्शन नंबर ये तैंतीस नंबर क्वेश्चन, तैंतीस नंबर क्वेश्चन चलेंगे, तैंतीस नंबर क्वेश्चन, ठीक है। तैंतीस नंबर क्वेश्चन है, ओकरा ओकरा बेजाय मार मिललै, ओकरा बेज बेजाय मार मिललै, ई वाक्य मार की हके? ओकरा बेजाय मार मिललै, ई वाक्य बेजाय की हके? तो सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? बेजाय मार मिललै, मार, मार जो क्या है एक भावना बता रहा है, ठीक है। तो भाव, तो भाववाचक हो गया, भाववाचक, ठीक है। ऑप्शन नंबर बत्तीस, अच्छा आज काल ओकर खूब वाहवाही, अच्छा सॉरी, तो ये जो होगा आप क्वेश्चन कुछ सुधार कर लेंगे, ये समास हो जाएगा, है ना, वाहवाही लूटना समास के बात बताया गया, ठीक है, वाहवाही बत्तीस नंबर, तैंतीस नंबर हो गया। चौंतीस नंबर क्वेश्चन चलेंगे, कचट तब कैसन साड़ा हक है, ठीक है, कचट तब कैसन साड़ा हक है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा कचट तब, यानी ये है अघोष हो गया, ठीक है, घोष अघोष जो कि प्रथम पद, तीसरा पद और पांचवा पद होता है, ठीक है। पैंतीस नंबर क्वेश्चन बोलेंगे, सही बतरनी, सही बरतनी छाटा, सही बरतनी जो सो छाटना है कि सही वाक्य जो सो इसमें मिलन जो है उसको सही बताना है, ठीक है। तो सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? करलय, करलय, करली, करलई या करलय। तो हम लोग khortha में जो लिखते हैं इस तरह से लिखते हैं करलई, ठीक है, या अंत ई लिखते हैं। छत्तीस नंबर क्वेश्चन, सौना भाई खाए के पढ़े गेले, ठीक है, सौना भाई खाए के पढ़े गेले, ई वाक्य खाए के की हके? तो खाए के की हके, तो इसका ऑप्शन देखेंगे, ऑप्शन छत्तीस नंबर का देखिए, छत्तीस नंबर का ऑप्शन, ठीक है, खाए के ई वाक्य में कौन सा हक है, तो छत्तीस नंबर का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर पूर्वकालिक खाए के गले, मतलब खा लिया उसके बाद जो सो गया है पूर्वकालिक यानी क्रिया हो गया है पहले ही, ठीक है। आगे क्वेश्चन देखेंगे, थर्टी सेवन, थर्टी सेवन, छत्तीस नंबर, सैंतीस नंबर क्वेश्चन देखेंगे, कहल सुनल बात के पीछे नाय भाग, कहल सुनल बात के पीछे नाय भाग, ई वाक्य कहल सुनल की हके, कहल सुनल बात के पीछे नाय भाग, ई वाक्य कहल सुनल की हके, तो कहल और सुनल ये सब सारा क्या है, एक विशेषण बताता है, विशेषता बताता है, ठीक है। आगे चलेंगे, सैंतीस नंबर हो गया, अड़तीस नंबर क्वेश्चन, सबले छोट संतान के की कहल जाए है, सबले छोट, सबसे छोटा जो संतान होता है उसे क्या कहा जाता है, तो क्या कहा जाता है उसको? लेदा, बेदू या लोदी, लेदी, ठीक है, तो ये सभी कहा जाता है, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। चलिए उनचालीस नंबर क्वेश्चन देखेंगे, नी प्रत्यय के कौन शब्द नए बनल बनल है, सही उत्तर छाटा, नी प्रत्यय से कौन सा शब्द नहीं बनाया जा सकता है, तो सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? ओढ़नी प्रत्यय लगा हुआ, चलनी प्रत्यय लगा हुआ, फूकनी लगा हुआ है, सुथनी है ना, सुथनी, ये प्रत्यय लग करके कोई शब्द नहीं बन रहा है, इस कारण से सही आ, सही उत्तर जो है ये है, ठीक है, सी नंबर। चालीस नंबर क्वेश्चन देखेंगे, लोक साहित्य के बारे में, लोक साहित्य के बारे गलत बात छाटा, लोक साहित्य के बारे में गलत बात क्या है, तो पढ़ते हैं, सही साहित्य लोक के विषय में रहो है, विषय में रहो है, सही है।
जे लोक में, जे लोक में प्रचलित रहो है, हाँ ठीक है, जो लोगों में प्रचलित होता है सही बात बोला गया है। जे साहित्य के रचनाकार बाट ले जोड़ल रहा है, ठीक है, साहित्य के रचना बात ले जोड़ल रहा है, नहीं ये गलत है कि साहित्य के रचना से जोड़ा नहीं गया है। जे साहित्य के मौखिक रहो है, यानी ये जो मौखिक भाषा में जो गीत गायन वगैरह होता है, तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सही, वो गलत है, ठीक है। इकतालीस नंबर क्वेश्चन, लोक सॉरी लोक साहित्य के ग्राम, लोक साहित्य के ग्राम साहित्य के कहले हले, ठीक है, लोक साहित्य को ग्राम साहित्य कौन कहे थे, ठीक है, तो राम नरेश जी कहे थे, लोक साहित्य को ग्राम साहित्य कहे हुए थे। बयालीस नंबर क्वेश्चन देखेंगे, लोकगीत के बारे गलत उत्तर छाटा, लोकगीत के बारे में गलत क्या है इसको छाटना है, ठीक है। तो लोकगीत के बारे में पढ़ते हैं, इसको क्या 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 गलत होगा। लोक मानव, लोक मानव के भेद, लोक मानव के भेद अभिव्यक्ति है, ठीक है। लोक मगजे कठे बैसल रहो है, यानी लोग जो सो मगजे यानी पूरे दिल दिमाग में इन लोगों को बैठा हुआ रहता है, ये भी सही है, ये सारा सही है। कांठे कांठे प्रसारित प्रसारित हुआ है, ठीक है, कंठे कंठ यानी गला गला से ही प्रसारित प्रसार होता है, ये भी सही है, यानी तीनों ये सही है। चौथा क्या बोल रहा है, लिखित रहो है, जरूरी नहीं कि लिखित रहता हो, क्योंकि ये मौखिक भाषा में बहुत सारे जो गायन शैली हैं वो अपने जुबानियों से गाते हैं, ठीक है। तैंतालीस नंबर क्वेश्चन देखेंगे, जावा जागा गीत कौन पर्व गावल जा है, जावा जागा गीत कौन पर्व गावल जा है, तो तैंतालीस नंबर का सही ऑप्शन क्या हो जाएगा, जावा जावा यानी करम के समय गाया जाता है, और इसी को ही बोला जाता है कि नए संतान की या नए कुटुंब को आने के समय जो गाया जाता है वो यही त्यौहार है, जावा जावा गीत, ठीक है। जो जावा, जब जावा होती है, आ, मतलब जो डाली होती है, डालनी लोग जो होता है वो उसको गीत गा करके जगाती हैं। चाचर गीत कौन पर्व में गावल जाए है, चाचर गीत जो सो ये सारा लोकगीत से पाठ है, लोकगीत का पाठ है। चाचर गीत कौन पर्व में गावल जाए, तो ये सोहराय पर्व में, क्योंकि जल जंगल झाड़ के लिए ये गीत है सोहराय पर्व में, ठीक है। और सोहराय पर्व जो सो क्या है, चाचर गीत ये जीव जंतु में यानी गरु डांगर के लिए त्यौहार मानल जाए, तो सोहराय के संयुक्ता मानल गया है। पैंतालीस नंबर क्वेश्चन, एकर में कौन गीत श्रम गीत ना लागे, एकर में कौन गीत जो है श्रम गीत ना लागे, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सही हो जाएगा, श्रम गीत कौन है, उधवा या दोहा गीत तो है। दोहा गीत क्या है कि ऋतुओं के मौसम में गाया जाता है शिकारी करने के लिए, जब लोग शिकारी करने के लिए जंगल में जब लोग जाते हैं तो जोर जोर से गाते हैं, तो वही दोहा गीत होता है। रोपनी गीत कृषि कार्य के लिए होता है, निकौनी गीत वो कृषि कार्य में, और जावा गीत जो है सो क्या है, ये श्रम गीत नहीं है, ये उल्लास गीत है, उल्लास गीत है, और ये करम के पर्व में गावल जाए। सैंतालीस छियालीस नंबर, पानी सहा पानी काटा गीत, पानी सहा या पानी काटा गीत कौन बेरा गावल जाए, लुगा फाटा धोवे बेरा या पटवन करे बेरा, ठीक है। जैसे हम लोग देखेंगे ऑप्शन नंबर सही क्या हो जाएगा छियालीस नंबर का, और ऑप्शन देखेंगे इसमें छियालीस नंबर का कहाँ गया, छियालीस नंबर, ठीक है। तो ये छियालीस नंबर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर पानी बर, पानी बरसे बेरम या फिर बिहा शादी बेरम, तो पानी काटा और गीत जो सो क्या बिहा शादी बेरम गावल जाए। सैंतालीस नंबर क्वेश्चन देखेंगे, बाल गीत कखन गावल जाए? बाल गीत जो है, बाल गीत कखन गावल जाए? बाल गीत बनावे, बनावे के बेरा में, बाल बनवे के बेरा में, या छुआ खिलावे के बेरा में, या छुआ सुतावे के बेरा में? तो सही आंसर हो जाएगा क्या इसका, लगाइएगा तो छुआ खिलावे के बेरा में, तो ये तो बी है ही, और छुआ सुतावे के बेरा में ये भी सही है, यानी ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। दोस्तों यदि ये सेशन पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ लाइक करेंगे और दोस्तों के साथ शेयर करेंगे, है ना। चलिए 48 नंबर क्वेश्चन, उबटन गीत कौन संस्कारे गावल जा है? उबटन गीत कौन संस्कारे गावल जा है? तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? उबटन गीत जो सो ब्याह संस्कार में, ब्याह समय, जन्म संस्कार में तो छठारी गाल जाए, छठी संस्कार तो जन्म के समय गावल जाए, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा सही आंसर। 49 का देखेंगे, कौन गीतें बाजा के दरकार नाय पड़ो है? कौन गीतें जो सो बाजा के दरकार नाय पड़ो है, ठीक है, तो कौन गीतें बाजा के दरकार नाय पड़ो है? तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? करम गीत के समय बाजा के दरकार ना पड़ो है, वो ऐसे ही मुजबानी लोग आती है। उपटन गीत के समय भी, सरम गीत के समय, मतलब इस सभे में जरूरी नहीं है बाजा से गा-, गाया जाता है। दोस्तों हम अंतिम में वीडियो के लास्ट में बताएंगे कि इसका pdf आप लोग कहाँ से प्राप्त कर पाएंगे, ठीक है, pdf विथ आंसर क्वेश्चन इसका जो है अब हम वीडियो के लास्ट में बताएंगे कि pdf कहाँ से प्राप्त कर पाएंगे, ठीक है। देखिए खोरठा लोक कथा के बारे में गलत बात छाटा, खोरठा लोक कथा के बारे में गलत छा-, बात छाटा, तो खोरठा लोक कथा क्या है, तो इसमें गलत बात पढ़ेंगे तब समझ में आएगा कि अलिखित रहो है, खोरठा अलिखित रहो है, ऐसा बात कहल गया है, ठीक है। उसके बाद खोरठा जो सो अलिखित रहो है, सही है, ये सही है। लोक के विषय में रहो है, लोक के विषय में यानी लोगों की चर्चा में होता है, ये सही है। गोटा समाज के साझा सपेट लागा है, यानी गोट पूरे समाज के ये बात हो, चर्चा होती है, तो सही है भी। लोक कथा लेखक रहो है, यानी लोक कथा जरूरी नहीं है लेखक की होती है, ठीक है, सभी की बातें होती है, तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। 51 नंबर क्वेश्चन है, बूढ़ा बूढ़ी और पी-, सात पीठा की है क्या? बूढ़ा बूढ़ी और सात पीठा की है क्या? तो बूढ़ा बूढ़ी और सात पीठा की है क्या? तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर लोक कथा है, ठीक है, बूढ़ा बूढ़ी और सात पीठा जो दिनेश दिनमणि के द्वारा लिखी गई है, संकलन की गई है, मतलब जोगड़वैया है। चलिए आगे बात करते हैं 52 नंबर क्वेश्चन, धनक धधैनी कहानी के बारे में गलत उत्तर छाटा। धनक धधैनी कहानी जो है इसके बारे में गलत उत्तर छाटा। धनक धधैनी क्या है? वही बंदर का, न, चर्चा जो कि जिसमें किया गया है। एगो लोक कथा है, ये तो सही है। रचनाकार शांति भारत हक है, ये भी सही है, ठीक है। उसके बाद सॉरी रचनाकार शांति भारत हक है, तो यही गलत बोल रहे हैं, ठीक है, रचनाकार शांति भारत नक है, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। 53 नंबर क्वेश्चन, 53 नंबर क्वेश्चन देखेंगे। 53 नंबर क्वेश्चन क्या है? लालच के फल बुरा हो है, ये बात कौन कहानी फरिश हो है? लालच का फल जो है बुरा हुआ, ये कहानी कौन बात से फरिश हुआ है? तो बूढ़ा बूढ़ी और सात पीठा में नहीं, उसमें तो दोनों अपने खाने की बात करती है। गुड्डू पुची रानी और कौआ, हाँ इसी में जो है लालच करती है वो कि हर जगह से कुछ न इसको जो सो गुड्डू पुची रानी और कौआ हर जगह वो लालच करते रहते हैं खाने के विषय में, ठीक है। आगे चौवन नंबर क्वेश्चन, मेहनत के फल मीठा, ये बात कौन कहानी फरिच हवे है? मेहनत का फल जो है मीठा होता है, ये कौन सी कहानी के तहत ये बताया गया है? तो क्या होता है कि ये बातें कौन सा गुदू पचरानी और कौआ नहीं, यहाँ तो लालची की बात कहा गया है। खूटा भीतर चिया गोटा, हाँ ची खूटा भीतर चिया गोटा जो है मतलब खूटा के भीतर जो है क्या होता है, इमली का दाना गिर जाता है, उसी को ही ये मेहनत करते हैं। तो अंतिम में जो है राजा वगैरह, राजा बढ़ई को बुला करके अंतिम समय में ये निकलवा ही देते हैं, ठीक है, मेहनत करते हैं बहुत जगह से ही। चलिए कहानी तो से आप कथा से परिचित आप होंगे ही। चलिए तिरप फिफ्टी फाइव नंबर, पचपन नंबर क्वेश्चन देखेंगे। पचपन नंबर क्वेश्चन बोल रहा है लुरगर बेटी छुआ कहानी से संबंधित गलत बात छाटा। लुरगर बेटी छुआ से संबंधित जो गलत कहानी है, गलत संबंध है, उसके चीज़ों को छाटना है कि क्या एक लोक कथा है, सही है, एक लोक कथा, लोक गाथा है, लोक कथा है, नहीं लोक गाथा नहीं, लोक कथा है, तो ऑप्शन नंबर बी गलत है, ठीक है। चलिए आगे देख, आगे फिफ्टी सिक्स नंबर, कौन लोक कहानी डांगरेक मान मर्यादा के बात कहल गेल है? कौन लोक में, कौन लोक कथा में डांगरेक मान मर्यादा के बारे में कहल गेल है? ठीक है, तो डांगरेक मान मर्यादा के बारे में कौन से लोक कथा में कहा गया है? तो ऑप्शन नंबर बी गोहाल परब में कहा गया है, ठीक है। चलिए संतावन नंबर क्वेश्चन देखेंगे, सोहान लागे रे गीत के बारे गलत बात छाटा। सोहान लागे रे गीत के बारे में गलत बात छाटना है, तो सोहान लागे रे नामक किताबें छपल है, ठीक है, ये किताब उसी का किताब में ही छपा हुआ है। ऑप्शन नंबर, ऑप्शन नंबर बी चलेंगे, बी बोल रहा है एकर गीतकार शांति भारत लागत, सही है। उसके बाद बोल रहा है एकर संकलन करने और शांति भारत लागत, संकलन करता नहीं, छपनहार ये रहते हैं, लेकिन संकलन करता दिनेश दिनमणि रहते हैं, ठीक है। तो वो हो गया संतावन नंबर का ऑप्शन नंबर सी। चलिए अंठावन नंबर क्वेश्चन चलेंगे। अंठावन नंबर, अंबुज कुमार अंबुज के उपनाम के सही माने बतावा। अंबुज कुमार अंबुज, तो अंबुज का उपनाम किया हुआ है, तो अंबुज मतलब हुआ कमल भी हुआ, नीरज भी हुआ और सरोज भी हुआ, यानी ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा सही आंसर, ऑप्शन नंबर डी। और अंबुज जो है सो दिनेश दिनमणि के भाई लगे। चलिए उनचास उनसठ नंबर क्वेश्चन, मांदर बाजे रे गीते कौन पर्व पर्व चर्चा कर ना भेल है? मांदर बाजे रे गीते कौन सा किसका चर्चा नहीं हुआ है, कौन सा पर्व का चर्चा नहीं हुआ है? तो सही आंसर हो जाएगा उसका ऑप्शन नंबर इसका डी, जितिया पर्व के, क्योंकि सोहराय के होला, करम के होला, सरहुल के होला, जितिया पर्व के चर्चा कन्हो ना भेल है। सिक्सटी नंबर क्वेश्चन देखेंगे, हमने सब एक कविताएं कौन भाव फरिच हो है? ठीक है, हो है ऐसा लिखना चाहिए। हमिन सब एक कविताएं कौन भाव फरिच हो है? तो सिक्सटी नंबर का ऑप्शन नंबर हो जाएगा डी, यानी सभे कौन सा कौन सा, अनेकता समाजे एकता, अनेकता के बीच में एकता, धार्मिक सेवाएं एकता, यानी धर्म का सेवा सब एक है, धर्म समा और धर्म समानता में एकता, धर्म समानता में भी एक एकता है, तो ये सभी लगता है सही है।
इकसठ नंबर क्वेश्चन देखेंगे। इकसठ नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है, जे अर्थ हैं पुराण कुराने वो अर्थ हैं ई डांडी कौन कविता में, कौन कविता ले पंचल गेल है, ठीक है, ये सब कौन कविता में ये लिखा गया है ये बताना है। तो आगू करब आपन देश नहीं, हामिन सब एक, हामिन सब एक में बोला गया कि सबे साथ एक साथ कुरान और पुरा, कुरान और पुराण के बाद चर्चा किया गया है हामिन सब एक में। बासठ नंबर क्वेश्चन है, नारी के मान देवे, नारी के मान देवे सांझे बिहान देवे, ई पंक्ति कौन कविता के पंचल गेल हलै, ठीक है। तो बासठ नंबर का सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, आगू करब आपन देश में, आगू करब आपन देश में, ठीक है। देखिए ढेसा ढेसी जो दसवां नंबर क्वेश्चन है, दसवां नंबर का जो हम लोग लास्ट पढ़ना है उसमें शिष्ट गीत में उसके अंतर्गत है। तिरसठ नंबर क्वेश्चन देखेंगे, तो जुआन देशक शान तो सपूत देशक मान, ई डांडिल, ई डांडिल मतलब ई लाइन जो है से संबंधित गलत बात छाटा, कि ये संबंधित जो सो गलत बात छाटना है इसमें। तो जय जवान जय किसान में, हाँ जय जवान जय किसान में ये नहीं किया गया है, ठीक है। चलिए विनोद कुमार एकर लेखक है, ये सही है। एक पथिया डोंगल महुआ में सही है। देशक जुआन में ये बताया गया है, जय जवान जय किसान में नहीं, देशक जुआन में लिखा गया है। चलिए आगे चौसठ नंबर क्वेश्चन देखेंगे। आगुए बिहीन बुनल हला व्याकुलीन व्याकुल जी व्याकुल भेल हला, ठीक है, ई डांडलाइन कौन कविता के पंचल गेल हला, ठीक है, कौन सा कविता ये लिखी गई है ये बताना है। चौसठ नंबर का ऑप्शन नंबर सही क्या हो जाएगा, देखें तबे हमें कभी ना, ये नहीं है। आज एकाई khortha, आज एकाई khortha के तहत ये लाइन उखरावल गया है। पैंसठ नंबर क्वेश्चन, एके झा जी कखन आपन के कवि मानत, एके झा जो है सो कब अपन को अपने आप को कवि मानते हैं, जखन कविता माने छुछे रिंझ, छुछे रिंझरंग नहीं, ये नहीं है। जखन कविता माने छुछे नाच ढेगा नहीं। जखन कविता माने छुछे हंसी नहीं। जखन कविता माने मानुष हित लोक, जब कविता मनुष्य लोक हित के बारे में गाएंगे तब वो माना गया, यानी ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। छियासठ नंबर क्वेश्चन देखेंगे, कौन कविताएं गोछे, कौन कविताएं गछे गुरु घी और बैंगन जीरा पावक बात करल गल है, ठीक है। तो छियासठ नंबर का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, महुआ भनीता में, जो संतोष कुमार द्वारा लिखी गई है, संतोष महतो के द्वारा लिखी गई है, ठीक है। चलिए आगे देखेंगे, आगे देखेंगे सड़सठ नंबर क्वेश्चन। दोस्तों यदि ये सेशन पसंद आ रहा हो प्लीज़ इस तरह से पंद्रह से बीस सेशन को हम लाएंगे और इसे लगभग कंप्लीट आपको प्रैक्टिस हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। सड़सठ नंबर क्वेश्चन, चाबी काठी के सही माने छठा, चाबी काठी के सही माने छठा, तो सही काठी क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर चा, चाबी काठी के सही माने छठा, काठक चाबी नहीं, काठक ताला नहीं, ताला चाबी नहीं, चाबी सॉरी काठक चाबी मतलब हो गया ताला चाबी, सही है, ताला चाबी क्या हो जाएगा, ताला चाबी, ऑप्शन नंबर डी।
चाबी काठी ना, चाबी काठी, ठीक है, चाबी काठी मतलब क्या, चाबी, बी सी नंबर ऑप्शन हो जाएगा, ठीक। हाँ, अड़सठ नंबर क्वेश्चन देखेंगे, चाबी काठी नाटक के नायक के की नाम है? चाबी काठी नाटक के नायक के की नाम है? तो चाबी काठी नाटक के की नाम है? तो जो नायक जो रहता है उसका क्या नाम लगता है? शंभू रहता है नायक, और खलनायक जो सो कल्लू राम है। सुहागी क्या रहती है? सुहागी जो सो शंभू की माँ रहती है। और कमल कौन होता है? कमल का वहाँ पे चर्चा नहीं किया गया है। चलिए आगे, शंभू धनबाद की करे जा है? शंभू जो सो क्या धनबाद करने, क्या करने के लिए जाते हैं? तो 69 नंबर ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? नौकरी खोजा रहे हैं, जो कि दो लोग जो शहरी युवक होते हैं उन लोग यहाँ पे मिल जाता है, रतिराम और सिंधे, ठीक है, वो दो लोग जो सो मिल जाते हैं उसको। आगे 70 नंबर क्वेश्चन, चाबी काठी नायक नायक शंभू कते पढ़ल लिखल हलै? चाबी काठी नायक जो सो शंभू कते पढ़ल लिखल हलै? तो ऑप्शन नंबर क्या तक बीए तक वो पढ़ा लिखा था, ठीक है, जो कि अकर माए पढ़ेले रहे खेती बाड़ी बेच करके। 71 नंबर, अपन ताके तो कुकरो घूरे, कुकरो घूरे है तो मानुष बैन करला की, ठीक है, अपन ताके तो कुकरो घूरो है तो मानुष बरला की, ई मानुष जन्म दुर्लभ, ठीक है, ये बात के केकरा कहो है, ठीक है, ये बात जो सो किसके उखरावन गया है? तो शंभू जो है सो सुहागिन के 11वां दृश्य में ये कहता है, ठीक है, कि हम तोरो जैसे जो बात कहा गया है उसको देखा देखेगा, ठीक है, उसका जो ऋण दिया गया था। 72 नंबर क्वेश्चन देखेंगे, सॉरी 72 नंबर क्वेश्चन देखेंगे, चाबी काठक नाटकें कै गो कै गो दृश्य है? चाबी काठक नाटक कितना दृश्य है? सोलह दस या सोलह दस या ग्यारह या तेरह, ठीक है, तो टोटल चाबी काठी के अंदर जो सो इसमें से कोई भी नहीं होगा। चाबी काठी सोलह दस या ग्यारह बोला गया ना, एक गलत है जो कि बीस दृश्य है, उसमें कितना दृश्य है? बीस दृश्य का चर्चा मिलता है जो कि गलत है, ठीक है। आगे देखते हैं 73 नंबर क्वेश्चन, धनबादे शंभू केकर घरे छुआ पढ़, पढ़ाओ है? धनबाद में जो सो शंभू किसके घर में छुआ पढ़ाते थे? साधो और साधो घर है और रतिराम घर है, किसके घर में? तो सही आंसर हो जाएगा रतिराम के घर में। 200 रुपये देता है और उसको ट्यूशन पढ़ाने के लिए वहाँ अपना घर भेज ले जाता है। छाइहर कहानी कौन किताब से लेल गेल है? छाइहर कहानी कौन किताब से लेल गए? तो छानिए छानिए गोद से, छानिए जो चितरंजन महतो चित्रा जी के द्वारा लिखी गई पुस्तक है। चलिए 75 नंबर क्वेश्चन देखेंगे, छाइहर कहानी गोच के लेखक के उपनाम की है? तो चितरंजन महतो चित्रा जी है, जो कि उपनाम होगा चित्रा का ऑप्शन नंबर डी है। चलिए 76 नंबर क्वेश्चन देखेंगे, छाइहर कहानी धनगर छाइहर केकर पर, केकर प्रतीक हक है? छाइहर कहानी में जो धनगर है वो किसके प्रतीक है? तो ऑप्शन नंबर सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर सॉरी छाइहर कहानी के अंतर्गत आ, कौन धनगर के प्रतीक लागल है, ठीक है। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? पढ़ल गुनल सजन लोग के, या असामाजिक लोग के, या पढ़ बड़का जमींदार महाजन के, या धनी मनी के? तो नहीं, पढ़ल गुनल सजल लोग के, ठीक है। उसके लिए जो है क्या होता है, धनगर है, ये बताया जाता है, ठीक है। चलिए ऑप्शन नंबर क्वेश्चन नंबर सतहत्तर चलेंगे। बोनेक लोर कहानी संदेश की है? बोनेक लोर कहानी के अंतर्गत जो है सो संदेश क्या देना चाहता है? बोन बचावे के सही है, पर्यावरण सुरक्षा के सही है, बोनेक जीव जंतु बचावे के सही है, यानी ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा सतहत्तर का। चलिए अठहत्तर नंबर क्वेश्चन देखेंगे। हामिन हामिन जियब कैसे कहानी सामाजिक केकर सामाजिक ऊपर लिखल गया है? ये मुरपा गांव के बाद कहा गया है, तो इसके अंदर क्या है, उग्रवाद गांव जो मुरपा गांव है वो है, ठीक है। सेवेंटी नाइन नंबर क्वेश्चन, ठीक है। ओ दीदा शब्द गलत माने छाटा। ओ दीदा का सही जो गलत वर्ड है उसका छाटना है। ओ दीदा का मतलब होता है नरम आँख, सॉरी न, न, जो गलत वर्ड है वो नरम आँख है, क्योंकि नम आँखें और आर्द्र नम नयन या भीगी मतलब आंसू से भीगा हुआ होता है, नम्र आंखें होती है, लेकिन नरम आंखें नहीं, नरम आंखें मतलब कमजोर आंखें होता है, तो वो चीज़ नहीं होगा, ठीक है। अस्सी नंबर क्वेश्चन देखेंगे। हुब शब्द के सही माने छाटा। हुब हुब शब्द के सही माने छाटा। हुब मतलब क्या, उत्साह होता है? नहीं। सामर्थ्य होता है? नहीं। जांगर होता है? नहीं। सॉरी हुब हुब शब्द सही मान सभी अर्थ छोटा गया ना, सभी सही अर्थ छाटा गया के लिए बोला गया है। तो हुब मतलब होता है उत्साह, जुनून होना, सामर्थ्य होना सही है, जांगर सही, यानी ये सभी हो जाएगा, डी नंबर ऑप्शन हो जाएगा। इक्यासी नंबर, उबार कहानी एक शीर्षक उबार के सही माने बतावा। उबार कहानी एक शीर्षक उबार के सही माने बतावा। तो उबार का मतलब क्या होता है? तारक, हाँ तार देना, कल्याण करक सही है, और ऋण साधक ये भी सही है, यानी ऑप्शन नंबर डी सही हो सका, ऑप्शन नंबर डी। चलिए बेरासी नंबर क्वेश्चन देखेंगे। दोस्तों ये चैनल jharkhand _IQ के नाम से Telegram channel मिल पाएगा आपको, और वहीं पे ये pdf आप लोगों को मिल पाएगा, प्रत्येक दिन वहीं पे प्रोवाइड किया जाएगा। आप हमारे Telegram channel jharkhand IQ search करके आप जुड़ सकते हैं, या फिर WhatsApp group का भी लिंक और टेलीग्राम का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहाँ पे join WhatsApp group, join Telegram group इस तरह करके लिख दिया गया है, आप वहाँ से जुड़ जाएंगे, ठीक है। और कोशिश है कि जो लोग अब तक बने होंगे कितने नंबर आपका आ रहा है ये ज़रूर बताएंगे आप, ठीक है। फिर है उबार के माने हो गया। बेरासी नंबर क्वेश्चन चलेंगे। जिंदगी डोहानी कहानी के शीर्षक के सही माने बतावा, ठीक है। जिंदगी डोहानी कहानी के सही अर्थ क्या होता है? तो जिंदगी का कांदना, जिन जिंदगी काटना, जिंदगी का मजा, या आराम जिंदगी, या जिंदगी के डहर। तो सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? जिंदगी का कांदना, ऑप्शन नंबर ये। चलिए बेरासी नंबर हो गया। तिरासी नंबर क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, और हम लोग बहुत तेजी से बढ़ रहे हैं। तिरासी नंबर क्वेश्चन, ओ दीदा कहनी पात्र चानो वाली के असली नाम की हलै? चानो वाली के असली नाम की हलै? तो चानो वाली का असली नाम क्या हलै? क्या चानो वाली के असली नाम चर्चा करल गेल है कहानी में? रेशमी रोए नहीं, रेशमी तो बेटी रोए, सुगिया रोए, सुगिया तो बेटी रोए, चानो वाली नहीं, ये तो चानो वाले चानो गांव से रहती इस कारण चानो वाली बोलते, तो पता नहीं मतलब कोई ना है, ठीक है। चौरासी नंबर क्वेश्चन, सरहुल पर्व में कौन फूल के पूजा हो है? ठीक है, सरहुल पर्व में कौन फूल के पूजा हो है? तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा क्या? सखुआ यानी सराय फूल के, सराय फूल के पूजा हुआ है, यानी सरहुल पर्व के फूलों का पर्व कहल जाए, फूलों का पर्व कहल जाए, है ना, दो बार ओकरा मनवल जाए। पचासी नंबर क्वेश्चन देखेंगे, सरहुल पर्व के जनजातीय भाषा सही नाम छाटा। सरहुल पर्व का जनजातीय भाषा का सही अर्थ क्या है? तो सरहुल पर्व खदी भी कहा जाता है, लोग खदी कहते हैं, उरांव में आ, आ, खदी लोग बोला जाता है, बा पर्व बोलते हैं संथाल लोग, बाहा पर्व बोलते हैं क्या मुंडा लोग बाहा पर्व बोलते हैं, यानी ये सभी नाम से भी जाना जाता है। चलिए छियासी नंबर क्वेश्चन, करम परब केकर प्रेम के प्रतीक हकै? करम परब जो सो केकर प्रेम के प्रतीक हकै? तो भाई बहन के प्रतीक हकै, ऑप्शन नंबर ये हो जाएगा। चलिए सतासी नंबर क्वेश्चन देखेंगे, करम परब कौन महीना तिथि मनवल जा है? ठीक है, करम परब कौन महीना तिथि के मनवल जा है? तो सतासी नंबर का सही नंबर हो जा, सतासी का सही नंबर ऑप्शन हो जाएगा क्या? भादो शुक्ल के एकादशी महीने में जो है मनवल जा है करम पर्व। अठासी नंबर क्वेश्चन, हमें खड़ा हो कौन ढब के नियम हकै? कौन ढब के नियम हकै? ये जो सो क्या है, एक प्रकार का हमें खड़ा हो, आप पढ़े होंगे खोरठा निबंध बी एन ओहदार के द्वारा लिखा गया जो है, ये फिंगाटी ढब है। बी एन ओहदार का जन्म जो है उन्नीस सौ बावन में होता है, ठीक है, खोरठा निबंध लिखते हैं वो। आगे पढ़ते हैं एटी नाइन नंबर, ठीक है, एटी नाइन नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है, हमें खड़ा होए निबंध भूमि अधिग्रहण पदाधिकारी लैंड एग्जीबिशन एग्जीबिशन अफसर केकरा कहल गेल है? ठीक है, ये सही ऑप्शन हो जाएगा। किसको बोला गया है? कार्तिकेय के, नेता गुला के, या भोले शंकर के, या बजरंग बली के? ठीक है, तो उसमें क्या बोला गया, एटी नाइन नंबर का ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, चलिए नाइन्टी नंबर क्वेश्चन, सबटा चलो है ई कौन ढाब के निबंध है, है ना, सबटा चलो ये भी जो सो क्या है, फिंगाटी है, फिंगाटी प्रकृति के है। इक्यानवे नंबर क्वेश्चन चलेंगे, सबटा चलो है ई निबंध में केकरा चलक बात कहल गेल है? ठीक है, इक्यानवे नंबर क्वेश्चन, केकरा चलक बात कर गेल है? सजीव निर्जीव के, सच झूठ के, छुच्छे झूठ के, सच झूठ सही गलत सभे के। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा।
बखेड़ा में बखेड़ा लिंग बखेड़ा निबंधे लिंग बखेड़ा बात कहाँ कहल गेल है? ठीक है, लिंग बखेड़ा के बात कहाँ कहल गेल है? तो 92 नंबर का ऑप्शन नंबर हो जाएगा क्या? भाषा में, भाषा में ही बखेड़ा, स्त्रीलिंग पुल्लिंग का बखेड़ा होता है वहाँ पे। बखेड़ा में बखेड़ा लिंग बखेड़ा निबंध है दामोदर कौन, सॉरी दामोदर कौन लिंग बतवल गेल है? दामोदर जो सो कौन सा लिंग बताया गया दामोदर? तो ये पुल्लिंग बोला गया कि दामोदर जो है सो पुल्लिंग वर्ड है। 94 नंबर क्वेश्चन देखेंगे, बैजका बगरा काम कम के सही माने छाटा। बैजका बगरा काम कम के सही माने क्या होगा? बात बेसी करा काम कम, ठीक है, सॉरी ये यदि सॉरी यहाँ से पढ़ेंगे हम लोग कि बैजका बगरा काम कम के सही माने छाटा, काम बेसी करा बात कम, ठीक है, इस ये बात होता है बैजका बगरा काम कम, ये गलत है। फिर बोल रहा है बात बेसी करा काम कम, तो यही सही बोला गया ऑप्शन नंबर बी कि बजका बगरा काम कम, मतलब बजकने वाला बात तो बहुत हो रहा है, बजकने वाला ज़्यादा हो रहा है लेकिन काम कम हो रहा है। 95 नंबर क्वेश्चन, काम अधिक बातें कम के नारा कौन नेता देल हलै? काम अधिक बातें कम के नारा कौन नेता देल है? तो इंदिरा गांधी दी थी। सर्वधर्म सर्वधर्म समभाव निबंध कौन ढब के निबंध लागे? ठीक है, तो सर्वधर्म संबंध कौन ढब के संबंध लगे? तो ये विचारात्मक प्रधान है। लोग आप लोग सोच रहे होंगे कि ये khortha निबंध जो सिलेबस में नहीं है उससे दिया गया है, तो कुछ वर्ड ऐसे हैं, कुछ वर्ड जो कि khortha निबंध से छाट करके दिया गया है ताकि आप khortha निबंध के जो दस बारह जो चैप्टर है उससे संबंधित आपको जानकारी मिल पाए। 97 नंबर क्वेश्चन, सर्वधर्म समभाव निबंध केकर केकर में एके भाव के बात कहल गेल है? ठीक है, तो 97 नंबर का ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? मंदिर मस्जिद के, चर्च गुरुद्वार के और पुराण कुरान के, तो ये सब ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? डी सही आंसर हो जाएगा। 98 नंबर क्वेश्चन देखेंगे, ठीक है, 98 एगो कुकरे का आत्मकथा निबंध है कुकुर के की की नाम बतवल गेल है? एगो कुकरे का आत्मकथा निबंध में कुकुर के की की नाम बतवल गेल है? तो कुत्ता तो बोलल गेल है, सेता भी बोला जाता है, आला बोला जाता है, यानी ये सब है, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। ठीक है, अंठानवे निन्यानवे नंबर क्वेश्चन देखेंगे और अंतिम लास्ट सेकंड लास्ट है ये, सबले आगू मानुष कौन जानवर के पोषक शुरू कर रहा है? ठीक है, तो ये ऑप्शन नंबर डी सी हो जाएगा, कुकरे के पास शुरू कर लेला। 100 नंबर क्वेश्चन देखेंगे, एगो कुकरे का आत्मकथा निबंध केकर कथा कहल गेल है? ठीक है, तो एगो कुकरे का आत्मकथा का निबंध जो है सो मानुषी सभ्यता और कुकुर के बात के कहा गया। इस तरह से ये 100 क्वेश्चन कंप्लीट होता है। अगले सेशन में अगले जो सेट प्रैक्टिस होगा इससे हट करके रहेगा। अभी का क्वेश्चन में हम क्या किया, जो khortha निबंध से संबंधित जो भी क्वेश्चन था वो हम लोग यहाँ पे कवर करने की कोशिश किए। अगले सेशन में और भी जो शिष्ट गीत कहानियाँ वगैरह हैं उससे जोड़ने की कोशिश करेंगे। ठीक है, तो उम्मीद है आपको ये सेशन मज़ेदार लगा हो, मज़ा लगा होगा और आप ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताएंगे कि आपका कितना मार्क्स आया है और लाइक करके शेयर जरूर करेंगे। ये pdf आपको हमारे Telegram channel jharkhand_iq में मिल जाएगा या jharkhand_iq के नाम से, सॉरी Telegram channel के लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया और वही डिस्क्रिप्शन में ही WhatsApp group दे दिया गया, वहाँ से आप जुड़ जाएंगे। धन्यवाद।